खबर है CGPSC यानि CGPSC महा घोटाले की आ रहा हूँ इधर बढ़ रहा हूँ भाई CBI जाँच शुरू हो गई CBI जाँच शुरू हो गई और ये CGPSC का घोटाला क्या है, कैसे है, क्यों है, कौन इसके पीछे है, कितने किरदार है ये जो नाती, पोते, भाई, बहन, बहनोई, सब इधर उधर सिफ्ट किये गए है, कैसे किये गए है और CBI जाँच क्यों कर रही है, कल पहुंची है, क्या क्या मिला है और जो मुख्य किरदार हैं, जिनका नाम है रिपोर्ट में, वो क्या कर रहे है धड़कन तो बढ़ ही गई है, सब कुछ जानना समझना है, तो चलिए ख़बर बता देता हूँ आपको अब सर बनने का सपना पूरा करने के लिए, यवाओं को खुली आँखों से सपना देखना पड़ता है क्योंकि इनके पास सिलेबस में इतने चैप्टर होते हैं कि रात में सोने का समय ही नहीं मिलता है सरकारी नौकरी में एक एक नंबर के लिए बहुत कॉंपटीशन है भाई साथ, बहुत कॉंपटीशन है दिन रात पढ़ना पढ़ता है सब कुछ छोड़ना पढ़ता है उस समय चोड़ना पढ़ता है जिस समय आपके मस्ती करने के खेलने के खाने के दोस्तों के साथ पाटी करने के दिनों लेकिन उसी समय आपको ये सब करना पढ़ता है ये त्याग करना पढ़ता है अपने दोस् घर परिवार के सभी खुशियों वाले तेवहारों को छोड़ना पड़ता है या आपको इसलिए समझा रहा हूँ ताकि आप समझ पाएं कि सरकारी भरतियों में गड़बड़ी होना मतलब युवाओं के सपनों की हत्या करने जैसा है ये लोग फरजिवाडा करके लाखों युवाओं के सपनों को मार देते हैं सालों के संघर्स की हत्या कर देते हैं नीट वाला देख लीजे एक्जाम कितने परिशान हैं कितने परिशान हैं लोग आपको याद है ना तीन साल पहले 36 गड़ में भी युवाओं के सपने को कुछला गया था वही पियसी घोटाला जिसमें टॉपरों के मैरिट लिस्ट में गड़बडी हुए देख लीजे इस लिस्ट को दिखा दीजे मेरे बगल में आप देख रहे हैं कई अधिकारियों के बच्चे खुद अधिकारी बन गया ओम बिड़ला लोग सभाध्यक्ष हैं उनकी बेटी का मसला है पुरे देश में हाहा कार मच गया और 36 गड़ में अधिकारी नेता के रिष्टेदार अगर बनेंगे अधिकारी सवाल नहीं उठेगा इस मेरित लिस्ट पर खूब बवाल हुआ है खूब बवाल हुआ है प्यस्सी के चेर्मेंट टामन सोनवानी ने अपने रिष्टेदारों को डिप्टी कलेक्टर बना दिया है हाँ डिप्टी कलेक्टर बना दिया है और ये मामला इतना बड़ा हुआ कि राज में भुपेज बगेल की सरकार भी चली गई इसी घोटाले पर आज विस्तार से बात करेंगे आपको बताएंगे किसने और कैसे किया था सरकारी वर्ती में इतना महा घोटाला इतना महा घोटाला कि अब जब परतें खुल रही हैं तब समझ में आ रहा है कि लाखों युवाओं के सपनों का कतल किया गया है कत्म किया गया है दरसल 36 गड़ 2021 पीस पीससी के रिजल्ट में गड़बड़ी पर अब CBI जांश शुरू हो गई है सुमवार को CBI की टीम ने लोग सिवा आयोक के पूर्व चेर्मेंट टामन सुनवानी और पूर्व सची जीवन की सुर्थू के घर पहुँच गया है कौन CBI क बीजेपी के आरोब के अनुसार तक कालिंज लोग से वायोक के चेर्मेंट टामन सुनवानी ने समवैधानिक पत्का दुरूपयोग करके 2021 पीससी के परिक्षा में अधिकारियों, कॉंग्रेस के नेताओं और कारोबारियों के बच्चों वो मेरिक लिस्ट में जगा दी है पाप किया है सुनवानी जी, आपने पाप किया है, इसमें 17 चैनित अभर्धियों के नाम पर विवाद है, इसमें से सबसे ज़यादा टामन सुनवानी के ही रिस्तदार सामिल है, देखिए जिनके चैन पर विवाद है, उनकी लिस्ट दिखाईए ज़राए, पीससी के तातक च्छीप आया ये भी दिट्रिय के लिए चुल की बेटे के बाद बहुरिया का नाम है निसा कोशले ये betriggтор पर के लिए चैने थोयी न बड़े बाई का बेटा साहिल ये इतने रिष्टेदार मेरे घर में मेरे घर में मैं एक पत्रकार बना और मैंने कहा भाई कोई सरकारी नौकरी में भर दो सरकारी नवकरी में भरदो कोई सरकारी नवकरी नहीं पाया और ऐसा नहीं है कि मेहनत नहीं किये खोब पड़े नवकरीय नहीं मिल रही है और यहां रिष्तेदार दाएं भी रिष्तेदार बाएं भी रिष्तेदार उपर वरिष्टिदार, नीचे वरिष्टिदार, इतने प्रतिभासाली रिष्टिदार हैं आपके गुरू, बेटा बहु सब बुद्धिमान, मतलब एक साथ, तामन सोनवानी के घर छप पर फाल के अधिकारी हो गए, एक किसी कहाँ पटवारी हो जाए, तैसीलदार हो जाए तो लगता अधिकारी बन गए, यहाँ अधिकारी ही अधिकारी ही अधिकारी, और सिर्फ अधिकारी टामन सोनवानी के घरी नहीं बने दूसरे अधिकारियों के बच्चे के CGPSC की परिक्चा के नतीजे आए, तो अधिकारी बने थे, राजिपाल के सचीव अमरित खलको की बेटी नहा खलको और बेटे निखिल खलको का चैन डिप्टी कलेक्टर के लिए अधिकारी ही अधिकारी बने थे, इसके लावा और नाम देख लीजे, कई नेताओं और अधिकारियों के बेटा बेटी दमाद रिस्तेदार एक साथ है डिप्टी कलेक्टर बन गए, जिसमे जिसमें कॉंग्रेस नेता की बेटी ने अगरवाल डिप्टी कलेक्टर के लिए चायनित, पी अल्दृ, बस्तर नक्सल ऑपरिशन के डिप्टी साच्छी ध्रू, डिप्टी कलेक्टर बन के लिए चैनित, कॉंग्रेस नेता के Sudk साडु भाई, अरे भाई, गजब बत्वर साडू ओडू नहीं छोड़ रहा है मतलब हद है ये वरस्टाचार भाई रिष्टदारीन वरस्टाचार ही है ये साडू, ननत, भाउजाई सब के लोगों को आप इस्तरश कर देंगे जिनको नहीं रखेंगे वो बिगड जाएंगे वो गुस्टा जाएंगे के देंगा हम क्या भिगाड़े थे हमारा एको नाती नहीं रखा आपने आईसे अधिकारिया और आईसे अध्यक्ष अगर बनाएंगे तो पहले एक पूरा आप भरस्टाचार करने की सोचो खाका बनाए होंगे कि पहले और रिष्टेदारी में भी यह देखे होंगे कि कौन सरिष्टेदारी ठीक है किसका हमारा लेन देन ठीक चल रहा है किसका भाईचारा ठीक है साधी ओदिम कौन आता है भाईप निभाता है यह साडू भाई की बेटी खुचो वू बिजवरी डिप्टी घलेक्टर पद के लिए चयए नित कौंग्रेश नेता रजजेण सुगल कोंग्रेशात बेटे राजेनकुमार कॉसिक कर डिप्टी कळेक्टर पद के लिए चयए नाम बता रहा हूं ना तो बहुत δुख भीOT रहा है अब आप कहते हैं यह गड़बडी धूड़िये, गड़बडी धूड़िये, ठीक है माना, लेकिन यह जो वटब्रिक्ष दिखा रहा है, आपको पता यही मुद्दा बना पिछले विदानसवा चुनाओ का, और वो पे सरकार गिर गई, तब बिजेपी नेता ओपी चोधरी और उज्वलदीपक ने, गवरी संकर स्रिवास ने, इतना यह मुद्दा उठाया, इतना मुद्दा उठाया, बच्चो बच्चो तक पहुचा दिया कि आपके जीवन के साथ खेलवाल कर रहे हैं, परिक्षा में धानली कर रहे हैं, तब ही वीजेपी ने अपने गोशना प यह हमारे घोशना पत्र का एक प्रमोख हिस्सा था कि हम PSC घोटाले की CBI इंक्वारी कराएंगे, सरकार बनते ही इसकी प्रक्रिया हमने प्रारम कर दी थी, और अब CBI ने इंक्वारी प्रारम किया है, निश्चे दुरुप से चत्तिरगड के नौजवानों के साथ जो अन् किया था, CBI जाच की जाएगी PSC की, वह भी किया जा रहा है, सभी भर्तियों को परदर्सी बनाने के लिए विश्चुदेव साय जी के नित्रितों हमारी सरकार के अलग-अलग विभाग काम कर रहे हैं, आने वाले समयों में कांग्रेस के 5 सालों की तूलना में कई गुना ज गया था, जब ये पूरा मुद्दा उफान पर था, तो मैं बिलासपुर गया था, आक्रोशित थे बच्चे, एक-एक बच्चे दुखी थे, परिशान थे, देखिए, रात-दिन मेहनत करते हैं, घर को छोड़ के छोटे-छोटे कमरे में रहते हैं, कभी खाना कवना लेते हैं, कभी मैगी खा लेते हैं, और पूरी ताकत जोगते हैं कि कॉम्पोटीशन एक्जाम में पास हो जाएं, आप सर बन जाएं, और यहां चाचा, काका, नाना, फूफा, फापी, जितने लोग हैं, इनके सब के बच्चुग बना रहे हैं, यह मत करिए भाई, यह गलत है, जाच हो रही है, जब तक जाच ना हो जाए, तब तक किसी निसकर्स पर पहुँचना ठीक नहीं है, लेकिन आरोप तो हैं, CBI ने F.I.R. तो दर्ज की है, और जो जाच हो रही है, उसके आधार पर यह विसले सण में कर रहा था, घोटाले की पूरी कहानी तो आपने समझ द बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं, कल आठ बजे, आठ बजे, चिपक जाईए गविस्तार नियुस, बहुत बड़ा खुलासा करेंगे, सामराज क्या है, कैसे इस पूरे गोटाले को अंजाम दिया गया, क्या क्या आरोप लगे, दस्तावेज के आधार पर एक एक आपको दिखाएंगार बताएंगे